Hey guys, let's cook with Suchita channel में आपका स्वागत है। सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और हम लोग को कुछ मन करता है गर्म चीज़ पीने का, इसलिए मैं आपको आज बताऊंगी मसाला दूध का पाउडर आप कैसे बनाएं घर पर कम खर्च में, और साथ में आपको मसाला दूध भी बताऊंगी कि आप मसाला पाउडर से मसाला दूध कैसे बनाएं। ये काफ़ी हेल्दी रेसिपी है। ये इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और साथ में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है और डायबिटीज़ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये आँखों के लिए, हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसे बच्चे बड़े सभी पी सकते हैं। बढ़ते हुए बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये एक तरह का प्रोटीन पाउडर है, जो जिम जाते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मैं कोई भी नया वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आइए देखिए कैसे बनेगा। इसके लिए मैं पैन ली हूँ। पैन में मैं एक कप काजू डाल रही हूँ और मैं साथ में आधा कप बादाम ली हूँ और आधा कप पिस्ता ली हूँ। इन सबको ड्राई रोस्ट कर लूँगी। हल्का सा मॉइस्चर सूखने तक रोस्ट करना है इसे, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, बस हल्का सा कलर आ जाए उतना ही भुनना है। भुनने से इसका लाइफ बढ़ जाता है। देखिए कलर आने लग गया है। आप देख पा रहे होंगे इस तरह से कलर आ रहा है। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ। मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। अब मैं सेम पैन में मेलन सीड, पम्पकिन सीड और मैं सनफ्लावर सीड ली हूँ, दो दो बड़ा चम्मच ली हूँ तीनों चीज़। इन, इन सबको भी रोस्ट कर ले रही हूँ ड्राई।
भूनते समय ये चटकने लगता है, यही इसका पहचान है। देखिए, भून गया है। अब मैं इसे भी ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ उसी सेम बॉल में, जिसमें बादाम और काजू रखी हूँ। उसी में मैं ट्रांसफ़र कर ली हूँ, ठंडे होने दे रही हूँ। अब मैं सेम पैन में दो कप मखाना ली हूँ। मैं मखाने को पहले से रोस्ट करके रखी थी। आपको एक तोड़ के दिखा रही हूँ। इस तरह से टूटने लग जाए तो समझिए कि आपके मखाने तैयार हो चुके हैं, अच्छी तरह से भुन गए हैं। मैं सूखा ही इसे रोस्ट की हूँ। इसे भी एक बोल में मैं ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ ठंडे होने तक। देखिए, अब मैं ड्राई फ्रूट्स को ठंडे होने के लिए रख दी हूँ। इसमें डालने के लिए मैं मसाला ली हूँ। मैं इस जायफल ली हूँ, एक टुकड़ा। आइए आपको दिखाती हूँ जायफल किस तरह का होता है। इस तरह से जायफल होता है। मैं आपको जायफल पूरा होल दिखा रही हूँ। इसे तोड़ करके अंदर में निकलेगा जायफल। ये पूरा कवर है। इसके साथ मैं ली हूँ तीस सफ़ेद मिर्च। तीस होगा। तीस सफ़ेद मिर्च ली हूँ। और आप चाहें तो काली मिर्च भी ले सकते हैं। और मैं पंद्रह इलायची ली हूँ और जायत्री ली हूँ एक टुकड़ा। इन सबको मिक्सर जार में मैं डाल दे रही हूँ। जायफल का भी एक टुकड़ा डाली हूँ। और साथ में मैं एक बड़ा चम्मच सौंठ पाउडर डाल रही हूँ, ड्राई जिंजर पाउडर है। और एक चम्मच मैं इसमें चीनी डाली हूँ। चीनी डालने से मसाला बहुत अच्छी तरह से पिस जाता है, इलायची वगैरह। देखिए मैं एक बोल में ट्रांसफ़र कर दी हूँ और सेम मिक्सर जार में मैं मखाने को डालकर पीस ले रही हूँ। देखिए इसे भी मैं इस मसालों में डाल दे रही हूँ मखाने को और साथ में मैं ड्राई फ्रूट्स भी अब पीस ले रही हूँ। इसको पल्स मोड करके पीसना है, चालू बंद करके पीसना है। एक साथ मत पीसिएगा, नहीं तो ऑयल छोड़ देगा। मैं ड्राई फ्रूट्स में दो चम्मच चीनी डाल दे रही हूँ ताकि हमारा ड्राई फ्रूट्स अच्छे से पिस जाए। अब मैं ढक्कन लगा करके इसे पल्स मोड पे पीस ली हूँ। देखिए अच्छे से पीस चुका है। अब मैं इसे भी इसी में डाल दे रही हूँ सेम बॉल में। और एक आधा चम्मच मैं हल्दी पाउडर डाली हूँ इसमें। इन सबको मिक्स कर ले रही हूँ।
इन सबको सूखा ही मिक्स कर लेना है इस तरह से। अब मैं इसमें केसर डाल दे रही हूँ। दो पिंच मैं केसर डाली हूँ। केसर से टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। ठंडे के मौसम में केसर खाने से अच्छा रहता है, गर्माहट रहती है। सब मिक्स कर ली हूँ। अब मैं इसे एक एयर टाइट कंटेनर में खाली कर ले रही हूँ। आप इसे पीस कर छः महीने तक यूज़ कर सकते हैं। आप फ्रिज में रख कर छः महीना इसे यूज़ करें। बाहर भी आप थोड़े दिन तक रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा, क्योंकि हम लोग रोस्ट किए हैं। रोस्ट करने से ख़राब नहीं होता है। बाकी के मैं इस तरह से टिफ़िन में रख दे रही हूँ। एयर टाइट टिफ़िन है। आइए आपको मसाला दूध बनाना बताती हूँ। मैं दो गिलास दूध ली हूँ और इसमें मैं मसाला पाउडर डाल दे रही हूँ, तीन बड़ा चम्मच। मैं इसे बॉईल करने के लिए रखी हूँ मसाला पाउडर डाल करके और मैं एक बड़ा चम्मच चीनी डाल दी हूँ। आप चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप शुगर ना डालें। शुगर को आप अवॉइड कर सकते हैं मसाले में भी और दूध में भी। आप जितना मीठा खाना चाहें उस तरह से आप शुगर डालें। इसे मैं अच्छी तरह से बॉईल कर ली हूँ। हमारा मसाला दूध तैयार हो चुका। अब मैं दो ग्लास ली हूँ। दोनों ग्लास में मैं इस दूध को डाल दे रही हूँ गरम गरम। मैं सर्व कर दे रही हूँ मसाले दूध को। अब मैं ऊपर से बादाम, पिस्ता, काजू से गार्निश कर दे रही हूँ। गार्निश हो चुका है। अब मैं ऊपर से कुछ केसर के धागे लगा दे रही हूँ। ये काफ़ी अच्छा लगता है दिखने में इस तरह से। मार्केट वाले इसी तरह सर्व करते हैं।
हमारा मसाला पाउडर और मसाला दूध तैयार हो चुका है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें अपने घर में और अपने एक्सपीरियंस शेयर करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको मसाला दूध और मसाला दूध के पाउडर की रेसिपी कैसी लगी। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thank you.